चूरू जिले के राजगर्ध थाने के S.H.O. विश्णू दत्विश्णूई की आत्म हत्या के तीन दिन बाद ये मामला पूरे प्रदेश की सुर्खियां बन चुका है राजगर्ध C.I. विश्णू दत्व सुसाइट के इस तीन दिन बाद मंगलवार सुवा चानक ट्विटर पर ट्रेंड करने लगा इसकी वज़ा ये है कि अब इस मामले में C.B.I. जाच की मांग उठी है इस मामले को लेकर मृतक पुलस अधिकारी के परिवार के साथ ही प्रदेश के चार विधायक, चार सांसदों के साथ ही तमाम लोगों ने एक सुर में C.B.I. जाच की मांग की है तेर आए, दुरस्त आए, सरकार ने जो पहली मांग हमारी थी पूरे परकण की C.B.I. से या न्याइक चांच, न्याइक जाच की बात मनजूर कर ली मरतक आशरित को अनकुम्पा निक्ति में अपर ग्रेड करके गजटर्ड ओफिसर की निक्ति दी जाए और तीसी सबसे बड़ी मांग थी कि इसके तीछे जिन लोगों ने प्रिजित किरिया किया अत्मथ्या का जो कारक बने उनके इकलाब 306 मुक्तनों दर्जों तीनों मामलों में सहिमती बन चुकी है केंद्रिय मंत्री अर्जुन राम मेगवाल, केंद्रिय मंत्री गजेंदर सिंग, शेखावत, नागोर सांसद हनुमान बेनिवाल, श्री गंगा नगर के सांसद निहाल चंद मेगवाल, के साथ ही विधायक बलवीर सिंग, विधायक बिहारी लाल विश्नोई, विधायक गि अधीब शाहपीनी ने मुख्यमंतरी अशोगहलोत को एक एक खत लिखकर मामले की सीवी आई से जाच करवाने की मांग की है ऐसे जोने अपनी जान देने से पहले दो सोसाइड नोट लिखे थे एक अपने माता पिता के नाम जिसमें उनोंने उनसे अपने बीवी बच्चों का खयाल लखने को कहा और सोसाइड जैसा कदम उठाने के लिए माफी मागी जबकि दूसरे खत में लिखा कि मैंने अपना काम हमेशा पूरी निस्था और इमानदारी से किया है मैं कायर नहीं हूँ इस मामले में राजगर थाने के ही कुछ पुलिस वालों ने बीकारेर रेंज के आईजी के नाम एक खत लिखकर अपने सामूहिक तबादले की मांग की है खत में लिखा है कि सादूलपूर की विधायक उनके काम में दखल देती थी और अनावश्यक रूप से उन पर राजनीतिक दवाव बनाती थी लेकिन सादूलपूर से कॉंग्रेस की विधायक क्रशना पूनिया इसे अपने खलाफ सियासी शड़यंत्र का हिस्सा बता रहे हैं इस राजनीति में जुढ़े आरोप टे करने की कोशिश की गई लेकिन मैं आप सब को वरोशा दिलाती हूँ मैं भी चाहती हूँ कि जास जो है बुस्तरिय होने चाहिए न्याय मिलना चाहिए और दूर का दूर पानी का पानी होना चाहिए जो नेता यहां पर राजनीति ग्रोडियां सेखने आये थे उनको भी पता लगना चाहिए कि वो किस तरीके की राजनीति चूरू जिले में हमेशा उन्होंने की है वो करते आ रहे हैं चूरू जिले के राजग धाना अधिकारी विश्नुदत विश्नुई ने तीन दिन पहले अपने सरकारी आवाज पर फासी लगा कर जान दे दी थी प्रदेश के सबसे होनहार और इमांदार अपसरों में शामिल विश्नुदत विश्नुई का ये कदम उठाना हर किसी को जगचोर देने वाला है हलाकि मामले की शुरुआती जाँच के आधार पर ये सामने आ है कि ज्यादा मानसिक दवाव की वज़ा से उन्होंने आत्म हत्या की लेकिन ये प्रेशर किसने डाला ये अभी तक साफ नहीं है 1997 में राजस्थान पुलिस में भरती हुए विश्नुदत विश्नुई इतने साफ चवी वाले पुलिस अधिकारी थे कि हर पुलिस अधिक्षक इन्हें अपनी टीम में लेना चाहता था अब मामले की जाँच के बाद ही उनकी मौत का राज फाश होगा राजस्थान तक के लिए चूरू से विजय चोहान की रिपोर्ट